हाँ तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईपीएल 2023 के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में, जो कि काफ़ी अच्छा मुकाबला खेला जाने वाला है। Mumbai Indians versus Chennai Super Kings के बीच में एक बड़ा मुकाबला है। फ्रेंड्स, ये जो मुकाबला खेला जाएगा वो खेला जाएगा 6 मई को दोपहर में साढ़े तीन बजे से। फ्रेंड्स, मुकाबला कहाँ होगा? मुकाबला होगा M A Chidambaram stadium Chennai के ग्राउंड पर। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए सबसे पहले हम बात करेंगे पीछे रिपोर्ट के बारे में। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमें टेलीग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो टेलीग्राम पर आप हमें जरूर से फॉलो कर लीजिएगा। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। लगभग तैयलीस हज़ार यूजर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए। फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलेगी, फ्री टीम आपको वहीं पर मिलेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। तो भैया पिच रिपोर्ट, अगर आप ये सारी चीज़ें पढ़ना चाहते हैं तो आपके हिसाब से आप ये सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं जो भरोसा करता हूँ वो करता हूँ ओनली ग्राउंड स्टेट्स पर। तो ग्राउंड स्टेट्स आप देख सकते हो, अभी तक आईपीएल के जो यहाँ पर टोटल मुकाबले खेले गए हैं वो 125 मुकाबले यहाँ पर सॉरी खेले गए हैं। उसमें छियासठ मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं, सत्तावन मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं। तो फ्रेंड्स, टॉस का यहाँ पर कोई ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर इतना ज़्यादा नहीं है, ओनली एक सौ सत्तावन है, जो एक बैलेंस विकेट को दर्शाता है। दो सौ छियालीस यहाँ पर हाईएस्ट बना है, सत्तर यहाँ पर लोवेस्ट बना है। फ्रेंड्स, ये वीडियो थोड़ा सा मैं शॉर्ट में कवर करूंगा क्योंकि एक ही दिन में दो मुकाबले तो दोनों मैचों की तैयारी करनी होती है तो इतना टाइम बचता नहीं है। बात कर लें स्कोरिंग पैटर्न की, तो भैया आप देख सकते हो डेढ़ सौ से कम रन यहाँ पर अभी तक अड़तालीस बार हमें देखने को मिले हैं। वहीं पर डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच में उनचालीस बार हमें स्कोर देखने को मिला है। हालांकि ज़्यादातर जो स्कोर देखने को मिला है वो एक सौ सत्तर से कम का ही हमें देखने को मिला है, लेकिन एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे के बीच में उन्नीस बार और एक सौ नब्बे से ऊपर भी उन्नीस बार हमें स्कोर देखने को मिला है। मतलब यहाँ पर गेंदबाजियों के साथ में बल्लेबाजी भी बेहतरीन हो सकती है। लेकिन फ्रेंड्स, अभी जो रिसेंटली मुकाबले यहाँ पर खेले गए उससे हमें बेहतर वे से पता चलता है कि रिसेंटली ये विकेट किस तरह से खेल रही है। तो आप देख सकते हो रिसेंटली जो स्कोर हमें देखने को मिला इस ग्राउंड पर वो आप देख सकते हो दो सौ, दो सौ एक पूरी तरह से बल्लेबाजी अनुकूल विकेट, फिर एक सौ चौंतीस, एक सौ अड़तीस एक लो स्कोरिंग मुकाबला था, फिर एक सौ पिचहत्तर, एक सौ बहत्तर और एक दो सौ सत्रह और दो सौ पाँच। तो रिसेंटली तो हमें देखने से पता चल रहा है कि बल्लेबाजी यहाँ पर बेहतरीन हुई है, तो मान के चल सकते हैं बल्लेबाजी अनुकूल ये विकेट है। फिर फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं यहां से रिसेंट फॉर्म के बारे में, तो रिसेंट फॉर्म भी आप देख लीजिए। चेन्नई की टीम ने अपने पिछले पांच मुकाबलों में दो मुकाबले जीते हैं, मुंबई की टीम ने पिछले पांच मुकाबलों में तीन मुकाबले जीते हैं। हेड टू हेड की बात की जाए तो टोटल पैंतीस मुकाबले हुए हैं, उसमें से बीस मुकाबले मुंबई ने तो पंद्रह मुकाबले चेन्नई की टीम ने जीते हैं। बात कर लेते हैं यहां से पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो सीएसके की टीम से अगर मैं बात करूं तो आप देखोगे डियन कनवे है, ऋतुराज गायकवाड़, अजिंक्य रहाणे, शिवम दुबे, मोइन अली, अंबाती रायडू, रविंद्र जडेजा, एम एस धोनी, एम पथिराना, महेश तीक्षणा और दीपक चाहर। हालांकि फ्रेंड्स, इनमें से तुषार देशपांडे या तो प्लेइंग इलेवन में खेल सकते हैं या फिर इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर यह प्लेयर इस मैच में खेल सकता है। अब बात कर लेते हैं यहां से हम प्लेयर स्टेट्स के बारे में फ्रेंड्स, प्लेयर स्टेट पर मैं ज़्यादा यहाँ पर आपका टाइम नहीं लूंगा, लेकिन कुछ प्लेयर जो अच्छी फॉर्म में है उनके बारे में थोड़ा सा मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ। शिवम दुबे अभी तक इस सीजन में बेहतरीन पारी खेल कर आ रहे हैं। अजिंक्य रहाणे ने भी अच्छा काम किया है। फिर आप देखोगे डियोन कन्वे भी बेहतरीन फॉर्म में नजर आ रहे हैं हमें, और ऋतुराज गायकवाड़ ने भी शानदार बल्लेबाजी की। मतलब सीएसके के टॉप ऑर्डर बल्लेबाज काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं हमें। फिर हम बात करें काफ़ी अच्छी लय में हमें नजर आ रहे हैं। फिर मोइन अली की बात करूँ, गेंदबाजी से इतना ज़्यादा प्रभावित नहीं किया है, लेकिन लास्ट मैच में इन्होंने विकेट निकाला था। फिर हम बात करें अंबाती रायडू की, तो इतनी ज़्यादा अच्छी फॉर्म नहीं है, हालांकि मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा वो बात की बात है। एम एस धोनी भाई साहब, इनका बल्लेबाजी क्रम बहुत ज़्यादा नीचे रहता है। रविंद्र जडेजा आप देख सकते हो हर मैच में कुछ न कुछ कंट्रीब्यूट ये कर रहे हैं। एम पथिराना की मैं बात करूं तो भैया एम पथिराना की भी फॉर्म आप देख सकते हो। तुषार देशपांडे, इन्होंने इस सीजन में अच्छा काम किया है। दीपक चाहर अभी तक इन्हें ज़्यादा इंजर्ड हो गए थे, काफ़ी लंबे समय से टीम में आए हैं, हालांकि लास्ट मुकाबले में कोई खास काम नहीं किया था इन्होंने। फिर एम तीक्षाना, महेश तीक्षाना ने एवरेज प्रदर्शन दिया है। ग्रैंड लीग वगैरह खेल रहे हो तो भैया महेश तीक्षाना और तुषार देशपांडे, हालांकि स्मॉल लीग में भी ये दोनों बेहतरीन पिक आपके लिए हो सकती है फॉर्म को देखते हुए। मुंबई की टीम से अगर मैं बात करूँ तो मुंबई की टीम से आप देखोगे जो पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है, Ishan Kishan, Rohit Sharma, Cameron Green, Suryakumar Yadav, Tilak Varma, Tim David, फिर यहाँ से पीयूष चावला, अरशद खान, कुमार कार्तिकेयन, जोफ्रा आर्चर और आकाश, हाँ, ये आपको देखने को मिल सकती है कुछ इस प्रकार से प्लेइंग इलेवन। हालांकि इसमें एक से दो चेंजेस बन सकते हैं, जो भी चेंजेस होगा मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा टॉस के बाद में। और फ्रेंड्स यहाँ से अगर मैं बात करूँ प्लेयर स्टेट्स के बारे में तो ईशान किशन की हम बात करें तो भैया रिसेंट फॉर्म आप देख सकते, हालांकि इस सीजन में इतना अच्छा काम नहीं किया है, लेकिन कुछ पारी अच्छी भी आई है इनके बल्ले से। रोहित शर्मा एवरेज प्रदर्शन देते हुए आ रहे हैं। सूर्य कुमार यादव स्टार्टिंग अच्छी नहीं थी लेकिन रिसेंटली बहुत बेहतरीन फॉर्म से गुजर रहे हैं। कैमरॉन ग्रीन की भी फॉर्म बहुत अच्छी हमें नजर आती है। फिर हम बात करें यहाँ से तिलक वर्मा की, अगर आप तिलक वर्मा को लेने का सोच रहे हो तो आप देख सकते हो एवरेज प्रदर्शन इन्होंने दिया है, हालांकि स्ट्राइक रेट अच्छी थी इनकी। टीम डेविड की बात करें तो भैया टीम डेविड की अगर बल्लेबाजी जल्दी आती है तो बड़े स्कोर में ये तब्दील कर सकते हैं। पीयूष चावला बहुत ज़्यादा अच्छे फॉर्म से गुजर रहे हैं, ग्रैंड लीग में कैप्टन जरूर बनाइएगा। फिर जोफ्रा आर्चर बहुत बड़े प्लेयर है, लेकिन अभी तक कोई खास प्रदर्शन इन्होंने दिया नहीं है। सभी प्लेयर के बारे में मैं इसलिए नहीं बता रहा क्योंकि मौका मिल भी सकता है और नहीं भी, हालांकि कोई खास काम नहीं किया था तो उनको मैं ज़्यादा हाईलाइट नहीं करूँगा। बात कर लेते हैं दोनों टीमों के टॉप फैंटेसी प्लेयर के बारे में। चेन्नई की टीम से अगर मैं बात करूं तो आप देखोगे डियन कन्वे, ऋतुराज गायकवाड़, शिवम दुबे, मोइन अली और रविंद्र जडेजा, ये पांच प्लेयर चेन्नई की टीम से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। मुंबई की टीम से अगर मैं बात करूं तो मुंबई की टीम से आप देखिए Ishan Kishan, Cameron Green, Suryakumar Yadav, Jofra Archer और पीयूष चावला, ये पांच प्लेयर मुंबई की टीम से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो चलिए मेरी टीम देखते हैं।
तो दोस्तों सबसे पहले बात कर ले विकेट कीपर सेक्शन में। तो विकेट कीपर सेक्शन में मैंने यहाँ से डियोन कन्वे को लिया है और ईशान किशन को लिया है। दोनों अच्छी चॉइस है, दोनों टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज है और दोनों अच्छा काम भी कर रहे हैं। चार मैंने बल्लेबाज लिए हैं, ऋतुराज गायकवाड़ को मैंने लिया है, रोहित शर्मा, हालांकि भैया मेरी इच्छा तो बिल्कुल भी नहीं होती इनको कभी भी लेने की, दस में से एक या दो ही मैच में ये चलते हैं, लेकिन आप अगर लेना चाहते हो, सेफ जाना चाहते हो, काफ़ी लोगों की टीम में रोहित शर्मा होंगे, लेकिन आप रिस्क ले सको तो एक गेंदबाज इनकी जगह बढ़ा सकते हो। फॉर्म को देखते हुए मैं बात कर रहा हूँ, हालांकि कभी भी बड़े स्कोर में तब्दील कर सकते हैं, लेकिन ऋतुराज गायकवाड़ को मैंने लिया है, रोहित शर्मा को मैंने लिया है, सूर्य कुमार यादव को मैंने लिया है और शिवम दुबे को मैंने लिया। इनमें से अगर कोई प्लेयर नहीं खेलता तो अजिंक्य रहाणे या फिर तिलक वर्मा में से अपनी टीम में आप प्लेयर को पिक कर सकते हो। तीन ऑलराउंडर मैंने लिए हैं, रविंद्र जडेजा, कैमरॉन ग्रीन और मोइन अली को। बात करें गेंदबाजी में तो दो ही गेंदबाज मैंने लिए हैं, पीयूष चावला और तुषार देशपांडे को। लेकिन टॉस के अकॉर्डिंग अगर तीसरा गेंदबाज आप लेना चाहें, चेन्नई की पहले गेंदबाजी हो तो महेश तीक्षणा, मुंबई की पहले गेंदबाजी हो तो आप जोफ्रा आर्चर को लेकर चल सकते हो। लेकिन हाँ, एक अच्छा ऑप्शन और है यहाँ पर, वो है रिली मेरित का। रिली मेरित बहुत अच्छे प्लेयर हैं, आप चाहें तो ग्रैंड लीग वाली टीम में रिली मेरित को लेकर चल सकते हैं। कैप्टन जो मेरे होंगे वो होंगे इस मैच में कैमरॉन ग्रीन, वाइस कैप्टन मेरे होंगे वो होंगे मेरे डियोन कन्वे। आप चाहें तो रविंद्र जडेजा, ऋतुराज गायकवाड़, इनमें से भी किसी को एक को बनाकर चल सकते हो। चलिए टीम का प्रीव्यू देखते हैं। तो दोस्तों मेरी जो टीम है कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिल सकती है। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ से मैंने डियोन कन्वे को लिया है, Ruturaj Gaikwad, Ravindra Jadeja, Piyush Chawla, Rohit Sharma, Cameron Green, Surya Kumar Yadav, Ishan Kishan, Shivam Dube, Moeen Ali और तुषार देशपांडे। तो फ्रेंड्स ये मेरी टीम होगी। हालांकि कैप्टन जो मेरे होंगे वो होंगे कैमरॉन ग्रीन, वाइस कैप्टन मेरे होंगे डियोन कन्वे। कोई भी चेंजेस करूंगा मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा। टेलीग्राम के लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में फॉलो कर लीजिएगा। अब बात करते हैं माई मास्टर इलेवन ऐप की टीम के बारे में। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हो मैं जो खेलता हूँ माई मास्टर इलेवन ऐप पर खेलता हूँ। अगर आपने अभी तक इस ऐप को डाउनलोड नहीं किया तो लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर डाउनलोड जरूर कीजिएगा। रोजाना पचास हज़ार रुपये तक के फ्री गिव अवे चल रहे हैं, फ्री में खेलकर भी आप बहुत अच्छा विन कर सकते हो। माई मास्टर इलेवन ऐप की अगर मैं टीम की बात करूँ तो आप देख सकते हो जो टीम है ज़्यादा कोई चेंजेस मैंने नहीं किया है। यहाँ से मैंने ईशान किशन को लिया है, रोहित शर्मा, कैमरॉन ग्रीन, पीयूष चावला। फिर मेरी टीम में जोफ्रा आर्चर आ गए, वो आए किसकी जगह, शिवम दुबे की जगह, क्योंकि यहाँ पर मुझे मिनिमम तीन गेंदबाज लेने थे इस ऐप पर। फिर सूर्य कुमार यादव, रविंद्र जडेजा, ऋतुराज गायकवाड़, डियोन कन्वे, मोइन अली और तुषार देशपांडे। टॉस के अकॉर्डिंग इसमें एक से दो चेंजेस हम कर सकते हैं, जैसे कि महेश तीक्षणा हो गए या किसी दूसरे प्लेयर को हम पिक कर सकते हो, कोई अच्छा प्लेयर खेल जाता है या कोई अच्छा प्लेयर बाहर बैठ जाता है, तो एक से दो प्लेयर जो भी मैं चेंज करूंगा वो मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा फाइनल अपडेट। टेलीग्राम के लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में फॉलो कर लीजिएगा और माई मास्टर इलेवन ऐप भी डाउनलोड कर लीजिएगा। इसकी ऐप भी लिंक, इसकी लिंक भी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you very much.